नमस्ते, मैं विक्रांत Newstrack.com के लिए। बजट बड़ा परिचित शब्द है, हम सब सुनते रहते हैं। भारत का बजट आता है, हमारा आपका बजट होता है, परिवार का बजट होता है। लेकिन जब देश की बजट की बात आती है तो कई तकनीकी शब्दों में बजट को उलझा दिया जाता है। तो इसलिए Newstrack ने यह कोशिश की है कि अपने दर्शकों को उस बजट के बारे में बताया जाए जो उनकी भाषा में उनको समझ में आ जाए, और बजट से जुड़ी कुछ दिलचस्प कहानियां, बजट से जुड़े कुछ दिलचस्प शब्दावली, कुछ नए-नए शब्द और इस बार के बजट से लोगों की उम्मीदों पर Newstrack के दर्शकों के साथ बातचीत की जाए। तो इसलिए आज से आने वाले बजट तक नियमित सात बजे Newstrack के इसी प्लेटफॉर्म पे हमारी मुलाकात होगी और बजट के अलग-अलग हिस्सों को हम समझने का प्रयास करेंगे। तो बजट का जब जिक्र होता है, जब बजट शब्द आता है, तो हम आपकी रुचि अपने आप दिलचस्पी लेने लगती है। कारण यह है कि भारत में क्रिकेट, चुनाव के बाद अगर किसी तीसरे शब्द पर सबसे अधिक राय दी जाती है या अधिक राय ली जाती है तो वो है बजट। इस बार भी एक फरवरी को देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण भारत, भा-, भारत की बजट को पेश करेंगी। तो बजट होता क्या है, ये बड़ा आम सा सवाल है। हम आपसे भी सवाल है कि बजट होता क्या है। तो जब हमसे सवाल होता है कि आपका बजट क्या है, तो हम अपने आय और खर्च को देखने लगते हैं कि हमारी बीस हजार रुपए की आय है और सोलह हजार रुपए का खर्च है, तो हमारा बजट यही है। ऐसे ही जब देश के बजट की बात होती है तो सरकार के आय और खर्च की बात होती है। बजट कोई और इससे बड़ी चीज नहीं होती है। एक वित्त वर्ष में, एक साल में सरकार जितना पैसा कमाती है और जितना पैसा खर्च करती है उसे ही बजट कहा जाता है, और इससे ज्यादा बजट की कोई अच्छी परिभाषा नहीं होती है। लेकिन बजट शब्द आया कहां से, यह दिलचस्पी का प्रश्न जरूर है कि यह पहली बार बजट शब्द बोला किसने था। तो एक लैटिन भाषा है, किताबों में अक्सर पढ़ने को मिलती है कि लैटिन शब्दावली में इस फला शब्द का मतलब यह होता है। ऐसे ही लैटिन भाषा में पहले बजट को बुलगा कहा जाता था। बुलगा इसलिए कहा जाता था क्योंकि बुलगा का मतलब चमड़े का थैला होता था। चमड़े के थैले से ही हम बजट को देखते हैं। आज भी वित्त मंत्री अपने हाथ में एक थैला लेकर आती है और उसे हम बजट समझ लेते हैं। लेकिन जब ये बुलगा शब्द फ्रांस में गया तो बौगेट बन गया, और जब अंग्रेजों ने इस शब्द पर हाथ लगाया तो इसे बोजेट बना दिया, और कालांतर आम प्रचलन की भाषा में यह बजट बोला जाने लगा। लेकिन भारत इन सारी चीजों से बहुत आगे निकल गया और पिछले वर्ष भारत ने यह तय किया कि वह बजट को बजट नहीं बल्कि बही खाता कह के बुलाएगा। तो इसलिए भारत का बजट पेश नहीं होगा, भारत का बही खाता पेश होगा।
तो अब सवाल यह आता है कि भारत का पहला बजट कब आया था? तो जब बहुत पीछे जाएंगे तो 1860 की एक दिनांक तिथि मिलती है। उसकी कहानी ये थी कि अठारह की जब भारत में पहली स्वतंत्रता क्रांति हुई थी तो अंग्रेजों का बड़ा नुकसान हुआ था। सामान्य भाषा में कहें तो अंग्रेजों का पूरा बजट बिगड़ गया था और उसी बजट को बचाने के लिए जेम्स विल्सन को भारत बुलाया गया। जेम्स विल्सन द इकोनॉमिस्ट जैसी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठित पत्रिका के संस्थापक थे और जाने माने अर्थशास्त्री माने जाते थे। तो अंग्रेजों ने जेम्स विल्सन को बुलाया, कहा कि अठारह की क्रांति की वजह से हमारा बजट बिगड़ गया है और भारत के लोगों ने बड़ा नुकसान किया है। तो जेम्स विल्सन ने भारत का पहला बजट 1860 में प्रस्तुत किया। लेकिन आज की कहानी उस बजट की है जो बजट बड़ा दिलचस्प है। दिलचस्प इसलिए कि भारत के पहली सरकार का पहला बजट उस शख्स ने पेश किया जो Pakistan का प्रधानमंत्री बना। तो कहानी आज उस इकलौते वित्त मंत्री की होगी, कहानी उस, उस वित्त मंत्री की होगी जो भारत की पहली अंतरिम सरकार में पहला अंतरिम वित्त मंत्री बना। कहानी उस वित्त मंत्री की होगी जो मोहम्मद अली जिन्ना का राइट हैंड हुआ करता था। कहानी उस वित्त मंत्री की होगी जो भारत का वित्त मंत्री तो बना लेकिन आजाद Pakistan का पहला प्रधानमंत्री बना। और हम और आप जिस वक्त में ये बात कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं और कहानी उसी वित्त मंत्री की होगी जो इसी उत्तर प्रदेश की राजनीति किया करता था और इसी उत्तर प्रदेश के मेरठ और मुजफ्फरनगर से चुनाव लड़ता था। आज कहानी लियाकत अली खान की, वही लियाकत अली खान जो आजाद Pakistan के पहले प्रधानमंत्री बने, वही लियाकत अली खान जो उत्तर प्रदेश से स्टेट असेंबली का चुनाव लड़ते थे और मेरठ और मुजफ्फरनगर से चुनाव जीता करते थे। तो लियाकत अली खान थे कौन? लियाकत अली खान का एक सामान्य परिचय तो यह भी है कि लियाकत अली खान आजाद Pakistan के पहले प्रधानमंत्री थे, लेकिन लियाकत अली खान को अधिक जो है मोहम्मद अली जिन्ना की वजह से जाना जाता था। मोहम्मद अली जिन्ना का वो खासम खास व्यक्ति था। मोहम्मद अली जिन्ना के पीछे उनकी पगडंडियों पे चलने वाला नेता था। इसलिए जब पहली अंतरिम सरकार बन रही थी और पहली अंतरिम सरकार के प्रधानमंत्री बन रहे थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, तो मोहम्मद अली जिन्ना ने मुस्लिम लीग के नुमाइंदे के रूप में लियाकत अली खान को पहली अंतरिम सरकार में वित्त मंत्री बना दिया। और लियाकत अली खान ने वित्त मंत्री रहते हुए पहली अंतरिम सरकार का बजट पेश किया और इस बजट को पुअर मैन या सोशलिस्ट बजट कहा गया। पुअर मैन या सोशलिस्ट बजट कहने के पीछे का एक तर्क था। तर्क यह था कि लियाकत अली खान ने इस बजट में गरीबों के लिए बड़ा काम किया था और काम करने के दौरान बड़े-बड़े पूंजीपतियों पे खूब टैक्स लगाया था, उनके ऊपर खूब नियम कानून बनाए थे। लेकिन लियाकत अली खान सिर्फ पुअर मैन बजट के लिए नहीं जाने जाते थे। लियाकत अली खान का एक पहचान यह भी था कि बड़ा हिंदू विरोधी व्यक्ति था। हिंदू मंत्रियों को देखना सरकार में पसंद नहीं करता था और कई मौकों पर हिंदू मंत्रियों ने यह शिकायत दर्ज कराई कि लियाकत अली खान मुस्लिम मंत्रियों की तुलना में हिंदू मंत्रियों के बिलों को जो है भुगतान करने में बहुत विलंब लगाते हैं। नाराजगी तो इतनी बढ़ गई कि खुद सरदार पटेल ने एक बार शिकायत दर्ज कराई और कहा कि लियाकत अली खां की अनुमति के बिना वो अपने विभाग में एक चपरासी नियुक्त नहीं कर पाते हैं। तो ये कहानी थी हमारे आ, आ, हमारे अंतरिम सरकार के पहले अंतरिम वित्त मंत्री लियाकत अली खान की। देश का बंटवारा हो गया, भारत एक आजाद मुल्क बना, Pakistan एक आजाद मुल्क बना। Pakistan के पहले प्रधानमंत्री बनाए गए लियाकत अली खान। सन उन्नीस सौ इक्यावन का साल था, दिनांक था सोलह अक्टूबर, जगह थी रावलपिंडी और वहां एक जगह है कंपनी बाग। मुस्लिम लीग की एक सभा बुलाई गई। लियाकत अली खान प्रधानमंत्री थे और देश के सबसे बड़े नेता थे, तो वो भी मंच पे मौजूद थे। मंच पर वो आते हैं, भाषण देने के लिए खड़ा होते हैं, तीन ही शब्द कह पाते हैं, विरादरान हे मिल्लत, यानी कि हे मेरे हम बिरादरी वालों। तब तक गोलियां चलती हैं, लियाकत अली खान मारे जाते हैं और यहीं पर लियाकत अली खान का किस्सा खत्म हो जाता है। लेकिन भारत के बजट का किस्सा खत्म नहीं होता है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को आर के षण्मुखम शेट्टी ने पेश किया था। आपको पता है पहले बजट, पहली स्वतंत्र भारत के पहले बजट की कुल राशि कितनी थी? महज एक सौ इकहत्तर करोड़। आज भारत का कुल बजट तीस लाख करोड़ से अधिक है। अगर गुना निकालने बैठेंगे तो गिनती बहुत लंबी हो जाएगी। एक सौ इकहत्तर करोड़ और तीस लाख करोड़ में बड़ा अंतर होता है। तो ये भारत के सत्तर वर्षों की अपनी एक आर्थिक वृद्धि रही है। तब आर के षण्मुखम सेट्टी जो स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री बने थे, वह एक बहुत प्रतिष्ठित वकील, बहुत प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री और बहुत जाने माने नेता माने जाते थे। उनका कद बस इसी बात से समझा जा सकता है कि सन उन्नीस सौ तैंतीस से उन्नीस सौ पैंतीस के बीच वह भारत के केंद्रीय विधानसभा के अध्यक्ष रहे थे और राजनीति के साथ साथ अर्थशास्त्र में बहुत गहरी रुचि रखते थे। बाद में आर के षण्मुखम शेट्टी का हृदय का दौरा पड़ने से उनका निधन हो गया और भारत के पहले स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री का कार्यकाल और उसकी यात्रा यहीं पे समाप्त हो जाती है। लेकिन Newstrack के साथ हमारी बजट पर ऐसी ही कहानियों को जानने की यह यात्रा अनवरत जारी रहेगी। हम मिलते रहेंगे, आने वाले बजट तक मिलेंगे और ऐसी ही बजट की दिलचस्प कहानियां, मनमोहन का बजट रहा हो या वित्त मंत्री अरुण जेटली का बजट, कब कब बजट से जुड़े चीजों को बदला गया, सौ सौ साल से चली आ रही प्रथाओं को बदला गया, सबको रोज सात बजे मिलेंगे और बारी बारी से समझेंगे। तो नमस्ते, मैं विक्रांत, मेरी यह स्पेशल रिपोर्ट बजट के ऊपर आधारित थी और ऐसी ही तमाम रिपोर्ट के साथ आप हमारे Newstrack के साथ जुड़े रहिए, अपना प्रेम और मोहब्बत दिखाते रहिए। जय हिंद, जय भारत।